कि डिपेंडन्ट पर्सनेलिटी डिसॉर्डर के बारे में मैं आज आपसे बातचीत करने वाला हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक कड़कर में मनोविकार सेख्स रोग सम्मोहन तथा विसम की तग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं कुछ लोग डिपेंडन्ट पर्सनेलिटी के रहते हैं मतलब लोगों के पर बहुत निर्बर हते हैं वो अकेले कुछ नहीं कर सकते हैं उनको लोग चाहिए बार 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 लोग चाहिए उनका जीवन जिनने के लिए अक्यले उनके लिए असंभ वे जीना और फिर उनको कुछ ना कुछ फिर बाद में मानसिक बिमारी तैयर हो जाती तो इनके क्या लक्षन है तो उसमें से मैं आपको बताता हूँ कि पांच में से यह आठ लक्षन यह उनमें है तो वो समझ जाना कि वो dependent personality disorder है तो यह कुछ से आठ लक्षन है मैं आपको बताता हूँ नमबर एक कि कोई भी निर्णे लेने के लिए यह लोगों के उपर निर्भर रहते है और लोगों की सलहा लेते बार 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 और लोगों से आश्वासन लेते कि यह ठीक होंगा की ने होंगा यह बराबर है क्या आपको क्या लगता है तो यह निरेदे खुद ने लेंगे यह लोगों के ओपर कोई भी निरेदे के लिए dependent हो जाते हैं और लोगों को बार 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 पूछेंगे नमबर दो लोगों ने जवाबदारी लेना चाहिए इनकी जिंदगी की इनके काम की इनकी रिजर्स की ऐसा उनको बार बार लगते रहता है कि लोगों ने जवाबदारी लेना चाहिए मैं कुछ कमजोर हूं और लोग जवाबदारी लेंगे तो यह मैं काम कर सकता हूं ऐसा उ पूल सकते हैं वहत नाइस रहते हैं लोगों के साथ में बहूत या अच्छे तरह से वेवार करते noises Degoeder से नमभर चार कुद के बलबटे के ऊपर ये कोई भी काम की शुरूवात नहीं करें किउन को आत्मविश्वास कम रहता हैं तो पहुको किसने बोलने के सिवाए वह खुद की बलबते और काम की शरुमाद नहीं करेंगों और हरदम सपट मांगते जाएंगे. झाल में कि बन्म county च्परण रखने के लिए और लोगों की मदद मीलना चीव लोगों का सपोर्ण मिलना चीव इसलिए लोगों के लिए वो कुछ भी करने को, कुछ भी हद तक काम करने को तैयर है, तेकि लोगों ने इनको सपोर्ट करना चाहिए, इसलिए लोगों के लिए कुछ भी करने को तैयर है, कुछ भी हद तक कोई भी लिमिन तक यह काम करेंगे, फिर इच्छे, अकेला पन में उनको बहुत ही असाहे लगता है बेचे इन लगता है वो बहुत असाहे और बेचे इन महसुस करते जब वो अकेला रहते क्योंकि उनको अकेला पन में उनको ऐसा लगता है कि वे खुद की देखमाल नहीं कर सकूंगा या खुद के उपर मैं मिलब केर नहीं कर सकूंगा या ख के कारण यह जगड़ा हो गया या कुछ भी हो गया तभी दूसरा रिष्टा तुरंत जोड लेंगे वो उसके लिए मजबूर हो जाते तुरंत रिष्टा कर लेंगे अर्जेंटली कर लेंगे नमबर आठ उनको ऐसा हरतम डर लगे रहता है कि लोग उनको छोड़ देंगे और और वो छोड़ देंगे तो यह अकेले खुद की देखबाल नहीं कर सके उनको हर दोम ऐसा डर लगे रहता है तो यह आठ में से यह पांच लक्षन है तुम यह बोलते हैं कि बहुत डिपेंड़न्ट परसिनलिटी डिसॉर्डर उनको है यह डिपेंड़न्ट परसिनलिटी बिफी वैक्ति मतव का दोशह यह प्रकार की विमारी हो सकती है लोगों के अपर निर्बर रहते उपको बार बार लोग रहत लगते हैं इनकाज मुक्चार सम्मोन उप्चार, Cognitive Hair Therapy Rational Immortive Hair Therapy है Group Therapy है इससे इनका इलाज हो जाता है और वो इनके इसमें अपन ये भावना जागरूत किये कि देखो तुमको ये प्राबलम है और ये प्राबलम है तो आप खुद का इलाज कर सकते हो अच्छे हो सकते हो और आपका जीवन आप इंडिपेंडेंटली जी सकते हो तो ये लोग इलाज करके सैको तरपी लेकि उनका जीवन अच्छा जी सकते है आपको ये वीडियो अच्छा लागा था जोरूर शेर करो सस्क्राइब करो लाइक करो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा जो मिशन है वह सब के लिए मांसिक स्वास्ते और वेसल मुक्त भारत हमारे यहां लोग आते है तो रिसारों के साथ में हमारे यहां लोग रहते हैं रिसारों के अलावा लोग रहते हैं और अक्षे करके अपहरे हरे से लोग लेके जाते हैं सके लिए में विल्स को ducks और की sits से और अपना जिवन अच्छा खुशाल कर सकते हैं तो थैंक्स फर वाचिंग